दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके BSc second year fourth semester zoology के unit second application of genetic engineering से जुड़ा हुआ टॉपिक Single Cell Protein, जिसे हम SCP के नाम से भी जानते हैं। तो आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम जानेंगे कि Single Cell Protein होता क्या है। इसके अलावा ये भी जानेंगे कि Single Cell Protein हमें किन ऑर्गेनिज्म से प्राप्त होते हैं, इसको बनाने का प्रोसीजर क्या है, और साथ ही साथ Single Cell Protein से हमें क्या बेनिफिट्स है और क्या लॉस है, इन सब के बारे में भी डिटेल से जानेंगे। तो कुल मिलाकर देखा जाए आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं what is SCP, यानी कि Single Cell Protein है क्या। The dried cell of micro organism, यानी कि कुछ जीवों का सूखा हुआ जो कोशिका है, जैसे कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के रूप में हम ले लिए एल्गी, बैक्टीरिया, कुछ फंजाई या फिर एक्टिनोमाइसिटीज़, जिनका यूज़ हम एज ए फूड या फिर एज ए फीड के रूप में करते हैं, ऐसे माइक्रोबियल प्रोटीन को हम बोलते हैं Single Cell Protein. तो स्टार्टिंग में इसे हम माइक्रोबियल प्रोटीन के नाम से जानते थे, लेकिन बाद में जो टर्म माइक्रोबियल प्रोटीन है यह रिप्लेस कर दिया गया न्यू टर्म से, जिसे हम Single Cell Protein यानी कि SCP के नाम से जानते हैं। तो माइक्रोबियल प्रोटीन जो नाम रिप्लेस किया गया वो किया गया 1967 में मैनचेस्टर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी कि MIT Cambridge, जो कि मैनचेस्टर USA में है। तो यहाँ पर बात आई कि ये जो माइक्रोबियल प्रोटीन टर्म है इसे क्यों चेंज किया गया। तो इसको चेंज करने का मतलब इसलिए था क्योंकि जो माइक्रोबियल प्रोटीन है, तो अगर हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देखें तो वो आपके सिंगल सेल और मल्टी सेल दोनों हो सकते हैं। तो जितने भी प्रोटीन मिलते थे माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, वो जनरली हमें सिंगल सेल से मिलते थे, इसलिए आगे चलकर जो माइक्रोबियल प्रोटीन टर्म था उसे चेंज करके रख दिया गया Single Cell Protein. तो Single Cell Protein को हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पर डेफिनेशन लिखा हुआ है, a single cell protein or SCP is an edible protein derived from a pure microbial monoculture or cell culture of different microorganism. यानी कि Single Cell Protein जो है यह एक प्रकार का खाने वाला प्रोटीन है, यानी कि एडिबल प्रोटीन है, जिसका निर्माण माइक्रो ऑर्गेनिज्म के मोनोकल्चर यानी कि सिंगली कल्चर या फिर कह सकते हैं डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कल्चर के थ्रू किया जाता है। तो माइक्रोबियल कल्चर से प्राप्त जो प्रोटीन है जिसका यूज़ हम खाने में करते हैं उसे हम कहते हैं Single Cell Protein. अब यहाँ पर बात आती है कि हम किस प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज़ करते हैं Single Cell Protein के निर्माण में। तो Single Cell Protein के निर्माण में हम बैक्टीरिया, एल्गी, फंजाई, ईस्ट, इन सभी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज़ करते हैं। तो जैसे अगर हम बात करें बैक्टीरिया की, बैक्टीरिया में हम किसका यूज़ करते हैं Single Cell Protein के रूप में, तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल लिखे गए हैं। एग्जाम्पल है बैक्टीरिया के रूप में मिथेलोफिलस, मिथेलोट्रोपस, सीडोमोनास फ्लोरेसेंस।
Cellulomonas, Bacillus megaterium, Lactobacillus, ठीक है। उसी तरह अगर हम देखें ईस्ट में, तो ईस्ट भी एक फंजाई ही है। तो ईस्ट के केस में है कैंडिडा लिप्टोलिटिका, सैक्रोमाइसिस सेरेवेसी। और अगर हम अदर फंजाई के रूप में देखें जिसका यूज़ Single Cell Protein के रूप में किया जाता है, फ्यूजेरियम है, फिनेरियोचिटा, क्राइसोस्पोर्मियम और मशरूम। वहीं एल्गी के रूप में है क्लोरेला स्पीसीज, स्पाइरुलिना, कॉन्ड्रस। अब यहाँ पर बात आती है कि Single Cell Protein के प्रोडक्शन के लिए हमें कौन-कौन से स्टेप इन्वॉल्व करने हैं, यानी कि हम कौन-कौन सा स्टेप यूज़ करके Single Cell Protein का प्रोडक्शन कर सकते हैं। तो सबसे पहला हमें जो चीज़ ध्यान रखना है कि हमें प्योर कल्चर करना है, ठीक है, यानी कि हम ढेर सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को एक साथ लेकर Single Cell Protein का फॉर्मेशन नहीं कर सकते। उसके लिए हमें प्योर कल्चर चाहिए, किसी एक सर्ट, किसी एक पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हम लेंगे। उसके अलावा हमें उसके लिए न्यूट्रिएंट्स चाहिए, नाइट्रोजन चाहिए, फास्फोरस चाहिए, पोटेशियम चाहिए। इसके अलावा सूटेबल स्टेन हमें चाहिए जो कि Single Cell Protein का फॉर्मेशन कर सके। इसके बाद उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म का हम फर्मेंटेशन करेंगे, तो फर्मेंटेशन करने के लिए हमें फर्मेंटर की ज़रूरत होगी। तो आप बीएससी फर्स्ट ईयर में फर्मेंटेशन और फर्मेंटर के बारे में पढ़े होंगे। फर्मेंटेशन के बाद जो हमारा अगला स्टेप होगा वो होगा हार्वेस्टिंग इन प्रॉपर कंडीशन, यानी कि जो हम Single Cell Protein का प्रोडक्शन कर रहे हैं उनको हम किस तरह से प्रॉपर कंडीशन में रख सकते हैं, उनके लिए क्या टेम्परेचर चाहिए, उनके लिए क्या पीएच वैल्यू होगी, इन सभी चीज़ों का ध्यान देंगे। इसके बाद है पोस्ट हार्वेस्टिंग ट्रीटमेंट, यानी कि Single Cell Protein का फॉर्मेशन हो गया, अब उसे हम कैसे रखें, उसको कैसे हार्वेस्ट करें फर्मेंटर से निकालने के बाद। इसके बाद है Single Cell Protein प्रोसेसिंग। अब जब फॉर्मेशन हो गया, प्रोडक्शन हो गया Single Cell Protein का, अब उसे हम कैसे प्रोसेस करें, यानी कि उसको हम कैसे पैक करें कि वो हमारा बहुत दिनों तक चले, ठीक है ना, मतलब बहुत दिनों तक हमें यूज़ करने के लिए Single Cell Protein का प्रोसेसिंग करना होता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि Single Cell Protein प्रोडक्शन के क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होने चाहिए। तो Single Cell Protein प्रोडक्शन के कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं। सबसे पहला है absence of pathogenicity and toxicity, यानी कि जब भी हम Single Cell Protein का प्रोडक्शन करते हैं तो हमें ध्यान देना होता है कि उसमें कोई पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म ना हो या फिर उसमें कोई टॉक्सिक सबस्टेंस प्रोड्यूस ना हो, क्योंकि जब भी अगर टॉक्सिक सबस्टेंस होगा तो अगर हम उसका यूज़ करते हैं तो वो हमारे लिए हार्मफुल होता है। दूसरा है protein quality एंड कंटेंट, यानी कि जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के थ्रू हमें प्रोटीन मिला है उसकी क्वालिटी अच्छी हो, उसके कंटेंट अच्छे हो। इसके बाद है डाइजेस्टिबिलिटी एंड ऑर्गेनोलेप्टिक क्वांटिटीज़, यानी कि ये कुछ इस तरह का प्रोटीन हो जिसको हम ईजिली डाइजेस्ट कर पाए और ये ऑर्गेनोलेप्टिक प्रॉपर्टीज़ हो। नेक्स्ट इसका है ग्रोथ रेट, यानी कि जो Single Cell Protein यूज़ कर रहे हैं उसका ग्रोथ रेट अच्छा हो। Adaptability to unusual environmental condition, यानी कि जो Single Cell Protein हम यूज़ कर रहे हैं वह ऐसे भी इन्वायरमेंट में रह सके जो उसके लायक न हो, यानी कि किसी और अदर कंडीशन में वो रहने लायक Single Cell Protein हो, वो अपने आप को उसमें एडाप्ट कर सके। अब नेक्स्ट बात आती है कि हमें Single Cell Protein की ज़रूरत क्यों है। तो अगर हम बात करें ह्यूमन की या एनिमल की, तो ये प्रोटीन को कंज्यूम करते हैं। क्यों कंज्यूम करते हैं? क्योंकि हमें नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है एमिनो एसिड के फॉर्मेशन के लिए, यानी कि जो इसेंशियल एमिनो एसिड है उनके लिए चाहिए हमें नाइट्रोजन, और ये नाइट्रोजन हमें किससे मिलेगा? प्रोटीन के कंजप्शन से। इस तरह से प्रोटीन के कंजप्शन से एमिनो एसिड का फॉर्मेशन होगा। इसके अलावा कुछ प्रोटीन है जो हमारे बॉडी में बनेंगे जो कि स्ट्रक्चरल और फंक्शनल होते हैं, जैसे कि एंजाइम है, हार्मोन्स है, ये सभी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, हमारे बॉडी के लिए ज़रूरी है। इसके अलावा कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कल्टीवेशन के लिए भी हमें प्रोटीन की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि अगर हम बात करें फंजाई को, ठीक है ना, तो अगर हमें फंजाई को ग्रो कराना है तो उसके लिए भी लगभग थर्टी टू फिफ्टी परसेंट प्रोटीन की ज़रूरत होगी। इसके अलावा आपको बता दें कि जब हम फंजाई के रूप में कुछ Single Cell Protein का प्रोडक्शन करते हैं तो उनसे हमें बहुत सारे और भी एलिमेंट्स मिलते हैं, जैसे कि विटामिन है, विटामिन के बी जो कॉम्प्लेक्स है, थायमीन है, राइबोफ्लेविन है, बायोटीन है, नियासिन है, पैंथोथेनिक एसिड है, पायराडॉक्सिन है, कोलिन है, स्ट्रेप्टोजिन है। तो ये सभी जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट केमिकल है या न्यूट्रिएंट्स है, ये भी हमें Single Cell Protein से मिलते हैं। और कुछ जो फंजाई हैं उनके सेल वॉल में रिच अमाउंट में ग्लूकेन्स, इसके अलावा फाइबर पाए जाते हैं जो कि हमारे डाइट्स के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि Single Cell Protein क्यों ज़रूरी है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो कि Single Cell Protein पर आधारित था। I hope आपको सभी बातें समझ में आ गई होंगी। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, और कोई भी डाउट है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।